आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hero achiever के बारे में। भाई ये गाड़ी इंडिया में काफ़ी साल पहले सेल होती थी, शायद इसका भाई जो बी एस फोर वेरिएंट है वो भी इंडिया में सेल होता था और इसका B S six model launch नहीं हुआ। तो अब जो है भाई न्यूज़ निकल के आ रही है कि हीरो की ओर से आपको एक 150 सीसी की गाड़ी देखने को मिलेगी। जी हाँ भाई, आपको achiever मिलेगी वापस से इंडिया में 150 सीसी इंजन के साथ। गाड़ी में आपको बहुत बड़े चेंजेस मिलने वाले हैं क्योंकि हीरो जो है अब काफ़ी ज़्यादा अपडेट कर चुका है अपनी गाड़ियों में, तो achiever तो लॉन्च होगी ही। जैसे कि भाई इसका जो हेडलाइट का सेटअप है, पहले वो आपको मिलता था हेलोजन बल्ब का, तो वो जो है अब आपको देखने को मिल जाएगा फुली एलईडी का। साथ ही भाई आपको देखने को मिलेगा एलईडी का डीआरएल भी। भाई गाड़ी की जो फेयरिंग थी वो बहुत ज़्यादा बल्कि थी, तो अब जो है भाई आपको शार्पनेस भी देखने को मिल जाएगी, जो कि भाई गाड़ी में पहले शार्पनेस तो नहीं थी। साथ ही भाई इसमें आपको मिलेगा डीआरएल, जैसा कि आपको मिलता है पैशन में वैसा आपको डीआरएल मिलेगा achiever. बाकी जो है भाई गाड़ी का जो टैंक है वहां पे आपको मिलेगा हीरो का बड़ा सा थ्री डी लोगो भाई। साथ ही आपको वहां पर मिल जाएगा टैंक काउल, जो कि आपको पहले नहीं मिलता था, तो अब जो है टैंक काउल भी मिलेगा। बाकी भाई गाड़ी का जो ग्रैब रेल है वो आपको मिलेगा अब स्प्लिट का, और भाई जो सीट है वो आपको सिंगल पीस ही मिलेगी। भाई सीट जो है स्प्लिट का बहुत कम चांस है। बाकी इसका भाई जो इंजन है वहाँ पे आपको काउल वगैरह देखने को मिल सकता है। साथ ही भाई इसका जो इंजन है उसमें आपको किक स्टार्ट शायद ना मिले, क्योंकि भाई इसका जो इंजन है वो बिल्कुल ही न्यू डेवलप करके लॉन्च किया जाएगा। गाड़ी का भाई जो हैंडल बार है वो आपको मिलेगा सिंगल पीस, जो कि काफ़ी ज़्यादा अपरेट साइड होगा। इसका भाई जो राइडिंग पोजीशन होगा, जो क्वालिटी होगी राइडिंग की, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी। भाई फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा टेलीस्कोपिक का फॉर्क, और भाई पीछे आपको पहले था मिलता ट्विन शॉक एब्जॉर्बर, लेकिन अब भाई जो है आपको मिलेगा पीछे मोनो शॉक एब्जॉर्बर, जिससे कि भाई गाड़ी की जो हाइट होगी पीछे सीट की, पिलियन की, वो काफ़ी अच्छी आपको मिलेगी भाई, जो कि गाड़ी को बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बनाएगा। साथ ही भाई गाड़ी में आपको मिलेगा फ्रंट में डिस्क, और भाई पीछे आपको डिस्क ब्रेक का मिलेगा ऑप्शन, जो कि आप ले सकते हो। और भाई आपको सिंगल चैनल एबीएस तो डेफिनेटली मिलेगा ही। साथ ही भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा I three S technology, जो कि आपको हीरो की गाड़ियों में मिल जाता है, जो कि आपको मिलता है टॉप मॉडल में। बाकी भाई आपको जो है इसमें मिलेगा साइलेंसर, जो कि आपको पुराना वाला ही शायद देखने को मिले, जो कि काफी बेसिक सा है। और भाई इसका जो इंजन है वो आपको 149.1 सीसी का air cooled four stroke single cylinder engine मिलेगा, जो कि भाई ये गाड़ी आपको पावर देगी 13.5 bhp का, और भाई जो टॉर्क होगा वो आपको 12.8 हीरो वेनम का मिलेगा। साथ ही भाई गाड़ी में आपको मिलेगा single cylinder five speed gear box, जिससे कि भाई गाड़ी आपको दे देगी 55 तक का माइलेज और भाई जो टॉप एंड होगा वो आपको 110 तक का देखने को मिल जाएगा। और भाई गाड़ी में आपको फ्रंट में मिल जाएगा 90 से लेके भाई जो टायर है वो आपको मिलेगा 100 mm तक का, पीछे आपको मिल जाएगा 120 से लेके 130 तक का टायर, जो कि भाई टायर होने वाला है ट्यूबलेस नॉन रेडियल। और भाई जो व्हील्स होंगे वो आपको मिलेंगे अलॉय के। और हीरो जो है भाई इस गाड़ी को लॉन्च कर सकता है आने वाले नेक्स्ट ईयर के फर्स्ट या सेकंड मंथ में। तो भाई आप लोग गाड़ी का वेट कर सकते हैं। और भाई इसका जो होगा प्राइस वो आपको लगभग मिल जाएगा एक लाख रुपए के आसपास तक का एक शोरूम, जो कि भाई ये होगा इसका ड्रम वाला वेरिएंट, वरना भाई आपको प्राइस मिल जाएगा वन पॉइंट टेन लाख तक एक शोरूम, जो कि होगा सिंगल डिस्क वाला वेरिएंट। तो भाई वेट कर लो। तो भाई जो वीडियो बना कर दो लाइक, और भाई जो चैनल है साथ ही आप कर लो सब्सक्राइब। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।